कि अघ्रकों अजिए आक और अच्ट को अच्ट को अच्ट करतह अच्ट कि अच्ट को अच्ट को खुच दw और ऑगे तक पैसार नहीं यह दिल्ली से गुर्वादा परवंदे कमेटी की बात करें तो वार नमबर 41 से सरदार ग्यान सिंग जो की सरना गुट से खड़े हुए आज नॉमिनेशन फाइल करने जा रहे हैं गुरु साफ का आशिवाद लेने के बाद में और संगत के साथ वो मौझूद है सबसे पहले तो टिकट मिलने पर ग्यान सिंग जी हार देख शुपकामना है भारत टीवी परिवार की दूट थैंक्यू रहूल जी सब तो पहला मैं सब परमजी सिंग जी सरना परदान शरोमनी अकाली दिल्ली दा अभारी हूँ जीना ने दासनों इस लाइक समझा इस वाड तो वाड नमबर अग्ताली तो फे टिक्ट दिती दास पूरी पार्टी दा परदान स्वेत अनवाद करता है मुई मुद्धो की बात करें क्या इस वार रहने वाले हैं इस तरह है कि साथा नारा पहला है मी सेवा किती है सेवा करांगे साथी पर नगी दे अंडर फेरा toutes दो यह महीं परदान की देयाँ और लिस इतना इक सेवां आप इसर्श कमिटी न कम किते हैं साथे गुरु हरकिशन पहुल स्कूलादे विचे अंदा दार्द हो गया असी तवारा उस एक बच्चान उना स्कूलादे विचे लिए अंदा साथा अजंडा है दूसरा साइव शिरी गुरु करंद साइव जी जड़ी बेयद भी होई है उस बेयद में दी रोक थां वास्ते साथी पार्टी पूरा जोर लगा देगी वहीं देखने में आ रहा है कि वक्त है परिवर्तन का ग्यान सिंग जी के समर्शन में हांजी हांजी बिलकुल सर समू जिस तरह से आप ये संगता हड़ देख रहे हो इतनी पब्लीक इनके साथ नॉमिनेशन के लिए जा रही है तो जी बोलो बोलो जो पिछले काम है बहुत अच्छे से संगत के लिए और अपरे सिक धल्ब के लिए और स्कूलों में जीते हैं अच्छे काम इन हो जिए उसको ध्यान में रखते हुए वह काभीले तारीफ है जोली साब क्या कहना चाहेंगे क्या संगता नो जो बेमती है कि जड़ा प्यार सानु इस ठाहँ प्यार अच्छे कठा हुए एस सारा ही संगता प्यार दर्शान्दा है कि किना कुछ प्यार संगता स्रार दाश्चेंग जात जी क्या कहना चाहेंगे जान जी के बारे में पहले बी इन्हां नों सिवा दिती ती जिए इन्हां ने बड़ी बड़ी इस वाई आया और हुड़ी जो कहने ऑगे और करके दिखावन गे विश्वास है तो वह किसके साथ जाने वाली है वाइगुड़ जी ता खाल सा वाइगुड़ जी थी सते साथे एरिया तो सदार ग्यान सिंग जी घड़े ने वाड नमर इक ताली तो नहीं विजय बनाए सारे जिन्दे भी यूथ को यूथ जड़े चोटे वीर साथे बटे अंकल जी सदार ग्यान सिंग जी जो सिख संगतों के लिए यहां पर करा है वो सारे अच्छे बलीबाती जरीके से जानती है आगे भी सदार ग्यान सिंग जी सिख संगतों के साथ में उनके अपने देखो जी दिल्ली का सिख दिल्ली के गुर्दवारों की जिम्मेदारी लेने के लिए तियार है हमें किसी बाहर वाले की कोई जरूरत नहीं है पंजाब से आने वालों के लिए कोई जगा नहीं है यहां पर हम अपनी कारवाई अपने गुर्दवारों की सेवा खुद करें इन्होंने सारा धन लूट के पंजाब के लक्षणों में लगा दिया दिली के गुर्दवारों को कंगाल कर दिया करदार कर दिया शानमे करोट रुपए की अफडी शोड़ के गया से एक रुपए भी नहीं है जिनके पास लंगर कभी खतम नहीं होता था आटा दाल चावल भ देते हैं हमें अपने गुरुदामों को गुरुद द्वारों के द्वारा बनाए गई सोसाइटियों को उनके द्वारा जो भी द्याले चल रहे हैं जो भी कॉलेज चल रहे हैं उनका प्रबंध हम सब खुद करेंगे सरदार क्यान सिंग जी को पूरे जोर से जिताएंगे और इनकी विजे सुनिश्चीत हैं और यही आगे चलके और पदों प्यासीन होके सारी जो इनकी कार्ज़वारी है उनको खतम करेंगे। बहुत बढ़िया बात कही है कि जो गुरुगर का लंगर था जो खजाना था वो खाली हो चुका है क्या कहना चाहेंगे हैं। वेरिया दा रोना है घराण होना बाकी है। जित साथी पकी है एलान होना बाकी है। ताली नमबर वार्ड से हमारे जो मेंबर ग्यान सिंग्जी हैं ये पिछले कई सालों से कुर्दवारों का कौलीजों का परवंद बहुत ही अच्छे तरीके से देखते आ रहे हैं। पिछे चार साल के अंदर जो प्रवंद बिगड़ गया है उसको दुवारा से सुधारने के लिए सुधार ग्यान सिंजी का दुवारा से कमेटी के अंदर आना बहुत जादा जरूरी है जिस परकार से आजमी को आकसीजन लेना जरूरी है